हेलो दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं एक नई वैकेंसी के बारे में जो है the New India Assurance Company Limited में, जिसमें Administrative officer की पोस्ट की नोटिफिकेशन आई है। आप इस वीडियो को अंत तक देखें ताकि आपको टोटल डिटेल्स आपको मिल सके। और जो भी चैनल पर नए हो इस चैनल को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आपको जॉब से रिलेटेड वीडियो मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो बात करते हैं एक नई वैकेंसी के बारे में जो है the New India Assurance Company Limited में, जिसमें जो रिक्रूटमेंट आई है 300 Administrative officer की पोस्ट है जो स्केल 1 की है, जिसमें नंबर ऑफ वैकेंसी जो है डिस्ट्रीब्यूट किया गया है categories wise SC, ST, OBC, EWS और अनरिजर्व कैंडिडेट में। जो भी कैंडिडेट इस फॉर्म को भरना चाहते हैं, भरने से पहले आप इस नोटिफिकेशन को रीड आउट कर लीजिएगा। बात करते हैं डेट की, तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन और पेमेंट जो भी होगा आपका 1 सितंबर से स्टार्ट होगा, ठीक है, और लास्ट डेट आपका 21 सितंबर होगा। एग्ज़ाम की बात करें तो आपका जो फेज 1 का एग्ज़ाम होगा जो ऑब्जेक्टिव होगा और फेज 2 का एग्ज़ाम होगा जो ऑब्जेक्टिव प्लस डिस्क्रिप्टिव होगा। तो जो दोनों का डेट है अक्टूबर होगा फर्स्ट फेज का और फेज 2 का आपका नवंबर होगा, ठीक है। एज क्राइटेरिया की बात करें तो आपका 1 अप्रैल 2021 से काउंट किया जाएगा। मिनिमम आपका 21 ईयर्स होगा और मैक्सिमम आपका 30 ईयर्स होगा। रिलैक्सेशन की बात करते हैं तो आपका SC ST को आपको 5 ईयर का रिलैक्सेशन दिया जाएगा, OBC को 3 ईयर का और PWD को 10 ईयर का आपका रिलैक्सेशन दिया जाएगा। एक्स सर्विस मैन को आपको 5 ईयर का, और अगर आप डिफेंस सर्विस रिलेटेड हैं, ठीक है, तो आपको 3 ईयर का रिलैक्सेशन दिया जाएगा। और अगर आपका existing confirm employee of public sector general insurance से रिलेटेड अगर आप पहले एम्प्लॉय रह चुके हैं तो उनको 8 ईयर का रिलैक्सेशन दिया जाएगा। बात करते हैं सैलरी की, तो आपका जो 32,795 आपका बेसिक पे होगा, जो अप्रॉक्सीमेटली आपका 60,000 रुपया पर मंथ आपको मिलेगा सैलरी। तो बहुत ही अच्छी सैलरी है, आप इसे आराम से भर सकते हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपका मिनिमम क्वालिफिकेशन होना चाहिए ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए कोई भी डिसिप्लिन में। अगर आप ग्रेजुएट है या पोस्ट ग्रेजुएट है, आर्ट्स से, कॉमर्स से, साइंस से या बीटेक है, एमटेक है, इसमें कोई भी डिसिप्लिन नहीं दिया गया, मेंशन नहीं दिया गया, तो कोई भी कैंडिडेट अगर आप पास किए हुए ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट एटलीस्ट 60% marks से, तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। और 50% मार्क्स होना चाहिए SC ST PW PD candidate को, ठीक है। जो भी कैंडिडेट फाइनल ईयर या सेमेस्टर में है, ठीक है, ग्रेजुएशन, तो वो भी कैंडिडेट इस फॉर्म को भर सकते हैं। बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर की, तो जो फेज 1 आपका जो प्रीलिमिनरी एग्ज़ाम होगा, जिसमें आपका 100 मार्क्स का ऑब्जेक्टिव टेस्ट लिया जाएगा, ठीक है, जिसमें 3 सेक्शन में डिवाइड किया गया है, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका जो फर्स्ट फेज का जो एग्ज़ाम होगा इंग्लिश लैंग्वेज का होगा, रीजनिंग का होगा और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का होगा। जो मैक्सिमम जो मार्क्स होगा 100 मार्क्स का होगा, ठीक है। और आपका जो टाइमिंग दिया जाएगा वो 60 मिनट का दिया जाएगा। जो एग्ज़ाम का जो लैंग्वेज होगा वो हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में होगा। फेज 2 की बात करें, जो मेन एग्जामिनेशन है आपका, जो आपका 200 मार्क्स का होगा, ठीक है। और जो बोथ होगा ऑब्जेक्टिव एंड डिस्क्रिप्टिव दोनों होगा, जिसमें आपका एग्ज़ाम जो पैटर्न होगा वो आपका टेस्ट ऑफ रीजनिंग होगा, इंग्लिश लैंग्वेज होगा, जनरल अवेयरनेस होगा और मैथ के बारे में होगा, जो मैक्सिमम नंबर ऑफ 200 मार्क्स का होगा। और जो टाइमिंग आपका दिया जाएगा 2.4 आवर का होगा। और वर्जन यहाँ भी आपका हिंदी इंग्लिश दोनों है। थर्ड फेज में आपका आफ्टर फर्स्ट फेज और सेकंड फेज के बाद आपका इंटरव्यू लिया जाएगा। इसके बाद आपका फाइनल सिलेक्शन किया जाएगा। उसके बाद जो भी कैंडिडेट सिलेक्टेड हो गए उनका लिस्ट वेबसाइट पर अपलोड कर दिया जाएगा। फ़ी की बात करें तो SC ST PWBD को 100 रुपया लगेगा और जनरल EWS को 750 रुपीज़ लगेगा। अप्लाई की बात करें तो कैसे आपको अप्लाई करना है, तो सबसे पहले आपको एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन करना है, उसके बाद आपको पेमेंट ऑफ फी करना है, उसके बाद आपको जो भी डॉक्यूमेंट है उसको अपलोड करना है, ठीक है। तो जो भी कैंडिडेट इस फॉर्म को भरना चाहते हैं, भरने से पहले एक बार आप नोटिफिकेशन को सही से रीड आउट कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद इस फॉर्म को भरिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आपको जॉब से रिलेटेड वीडियो मिलती रहे। जय हिंद।